And welcome back to SAHAB Technical Channel. In this lecture we discuss about explain the causes of earthquake. जो अर्थक्वेक के कॉजेज हैं इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये 16, 15, 13 और 12 में आ रखे हैं। दी कॉजेज ऑफ अर्थक्वेक, यहाँ पे मतलब जो अर्थक्वेक आने के कारण हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Earthquake are primarily cause due to two reasons. Number first है नेचुरल डिस्टर्बेंस। नेचुरल डिस्टर्बेंस में ए है, इसको नेचुरल डिस्टर्बेंस में दो पार्ट में बांटा गया है, वाल्केनिक कॉजेज और टेक्टोनिक कॉजेज। और नंबर टू है artificial disturbance. Natural disturbance disturbances में क्या है, the natural disturbances which causes earthquakes are following. Number A है volcanic causes, volcanic activity, volcanic इसे ज्वालामुखी भी बोलते हैं। वाल्केनिक ये नेचुरल डिस्टर्बेंस में हो गए, जो ज्वाल वाल्केनिक्स होते हैं वो नेचुरली होते हैं। Volcanic activity keeps on taking place in several parts of the world. जो वर्ल्ड में कुछ जगहों पे वाल्केनिक्स होते हैं। It produces sudden outburst और एक्सप्लोजन्स। ये एकाएक आउटबर्स्ट मतलब बाहर की तरफ फट पड़ते हैं या विस्फोट कर देते हैं। This impact is sometimes strong enough to produce vibration. ये इतने ज़्यादा एकाएक फटते हैं कि कभी-कभी वाइब्रेशन भी करते हैं अर्थ में। In the near by area, जो इनके आसपास के एरियाज हैं, people living in Japan and Italy and Italy have experience this type of earthquake. उनके पास इस तरह के अर्थक्वेक का एक्सपीरियंस है, ज़्यादातर वहाँ पे आते हैं इस तरह के earthquake. This earthquakes are not very not very deep and of mild intensity. इस तरीके के जो वाल्केनिक्स के, ये वाल्केनिक कॉजेज़ के अर्थक्वेक होते हैं, इनकी जो इफेक्ट होता है बहुत ज़्यादा डीप भी नहीं होता और बहुत ज़्यादा माइल्ड एंड नॉर्मल भी नहीं होता है, बहुत कम होता है। The damages cause due to this type of earthquake is confined within a few kilometres. इसके मतलब लिमिटेड डैमेज होते हैं कि कुछ किलोमीटर के अंदर ही डैमेजेस होते हैं। All volcanics eruptions don't produce earthquake. सारे जो वाल्केनिक्स जो विस्फोट होते हैं वो सारे अर्थक्वेक प्रोड्यूस नहीं करते, कुछ कुछ होते हैं जो ज़्यादातर डिस्ट्रक्टिव होते हैं।
टेक्टोनिक कॉजेस, अब यहाँ पे दूसरा नंबर आ गया नेचुरल डिस्टर्बेंस में, ए था वॉल्केनिक कॉजेस, बी है टेक्टोनिक कॉजेस। टेक्टोनिक कॉज में, में क्या है? Tectonic causes are those which occur inside the earth, जो कि अर्थ के अंदर अकर होता है, होता है, ये बाहर की तरफ नहीं फटता है। According to the theory of plate tectonics and crust is made of, of rocks. जो टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं वो रॉक्स की बनी होती हैं and is divided into many plates. जो टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं वो कई प्लेट्स होती हैं और these plates are constantly in motion. जो प्लेट्स हैं वो कॉन्स्टेंटली मोशन में होती हैं इन डिफरेंट डायरेक्शंस, कई सारे डायरेक्शंस में, एंड विथ डिफरेंट स्पीड। और इनकी स्पीड भी जो अलग-अलग प्लेट्स हैं सबकी एक साथ होती हैं लेकिन मोशन डिफरेंट होती हैं। These rocks और प्लेट्स हैव स्ट्रेन एनर्जी, इन सब के पास एक एनर्जी होती है जिन्हें स्ट्रेन एनर्जी कहते हैं और इनके अंदर स्टोर्ड होती हैं in them. The sudden slip at the fault results in the release of strain energy. जो एकाएक स्लिप हो जाता है वो रिलीज करता है स्ट्रेन एनर्जी को, या एकाएक टकराव हो जाता है इन रॉक्स में टेक्टोनिक प्लेट्स के, अ, अ, जो स्लिप के कारण। In the form of seismic wave, जो कि एनर्जी किसमें बदल जाती है, सेस्मिक वेव्स में बदल जाती है, which causes the shaking of the earth. The earthquake which occurred due to sudden release of strain energy as a result of sudden slip of fault is called as tectonic earthquake. इसे क्या कहते हैं? सडन स्लिप जो होता है फॉल्ट के कारण, अ, तो, अ, इसे टेक्टोनिक अर्थक्वेक कहते हैं। This slip may occur along the pre existing fault, पहले से ही कोई फॉल्ट हो गया उसके कारण, या क्रैक हो गया रॉक्स में उसके कारण भी होता है। अलॉन्ग न्यू फॉल्ट प्लेन, कोई भी प्लेन रॉक है उसमें नया फॉल्ट हो गया या क्रैक आ गया उसके कारण भी अर्थक्वेक होता है। The magnitude of these earthquakes depends upon the amount of energy released. मतलब किस टाइप का अर्थक्वेक आएगा ये इसके टकराव पे या डिपेंड करता है कि ज़्यादा टकराएगा तो ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी, कम टकराएगा तो कम एनर्जी रिलीज होगी। More than 90% of total earthquakes are depends upon the amount of energy released. More than 90% earthquake are because of tectonic reasons. जो कि 90% अर्थक्वेक्स होते हैं वो टेक्टोनिक रीजन्स के कारण होते हैं। भुज जैसा कि है 2001 में यहाँ पे, अ, अर्थक्वेक आया था, लातूर में 1993 में अर्थक्वेक आया था, वह टेक्टोनिक अर्थक्वेक जो कि टेक्टोनिक अर्थक्वेक्स थे। अब यहाँ पे देखेंगे आर्टिफिशियल अर्थक्वेक्स।
आर्टिफिशियल अर्थक्वेक में sometimes the surface of earth is uh, earth earth vibrates due to man made और आर्टिफिशियल डिस्टर्बेंस। कुछ कभी कभी क्या होता है कि जो अर्थ का सरफेस होता है वो वाइब्रेट होने लगता है। कुछ तो कारण इसका मैन मेड होता है जो कि आदमी ने खुद बनाया है, और कुछ तो आर्टिफिशियल डिस्टर्बेंस के कारण भी होता है। These vibration are very mild, बहुत नॉर्मल होते हैं। Affect the surrounding area only, कुछ अपने चारों तरफ एरिया को अफेक्ट करते हैं। And the earthquakes of mild intensity are caused due to these external man-made uh, agencies. Some of artificial disturbance causing earthquake are listed below. जो अर्थक्वेक कॉज करते हैं वो लिस्टेड बिलो है। Nuclear test and explosions, mining blast in the mining areas, और न्यूक्लियर बम्स जो कि फटते हैं उनके कारण भी अर्थक्वेक होता है। माइनिंग ब्लास्ट जो डायनामाइट लगा के माइनिंग एरिया में होता है उससे भी होता है। और अ मैसिव लैंडस्लाइड, अगर कोई जो लैंड है वो स्लाइड हो गया और ज़्यादा स्लाइड हो गया उससे भी होता है। Hilly hill slopes caused because of deformation, अगर कोई हिल है स्लोप है वहाँ पे टूटने के कारण भी ऐसा होता है रॉक्स वगैरह के। लार्ज एंड डीप एक्सकवेशंस, जो कोई भी ज़्यादा बड़ा गड्ढा हो या बहुत ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा ज़्यादा गहरा गड्ढा खोदने से भी अर्थक्वेक हो जाता है। Vibrations induced due to heavy machinery used in industries और movement of heavy vehicles, heavy vehicles के कारण वाइब्रेशन होता है। ऑल दीज रीजंस जो कि हैं ये अर्थक्वेक आने के कारण हैं। Thanks for watching, like comment and subscribe the channel. ऐसे ही आगे अर्थक्वेक के लेक्चर्स डालते रहेंगे।